एक तरफ यह खबर लगातार चल रही है कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को हटाने की साजिश रची जा रही है। आज यूपी को लेकर मोदी और शाह के बीच दो घंटे तक मीटिंग चली, लेकिन योगी आदित्यनाथ को लेकर दोनों नेता फैसला नहीं कर पाए। वहीं दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ को इस बात का एहसास हो चुका है कि उन्हें हटाने की साजिश रची जा रही है, तो इसलिए योगी आदित्यनाथ ने भी अपनी ताकत दिखानी शुरू कर दी है। योगी आदित्यनाथ ने आज गवर्नर से मुलाकात कर मोदी और शाह की जोड़ी को सीधा संदेश दे दिया है। ऐसे में क्या है पूरा मामला, बताएंगे इस वीडियो में कि कैसे योगी आदित्यनाथ अब मोदी और शाह की जोड़ी के सामने चुनौती बनते नजर आ रहे हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं खबर अड्डा और मैं हूं आपके साथ सुंबुल ईरम। आज इस वीडियो में दो बड़ी खबरों का जिक्र करेंगे। दोनों यूपी की राजनीति से जुड़ा हुआ है, दोनों उत्तर प्रदेश में चल रहे सियासी उठापटक को लेकर है। पहली खबर यह कि मोदी और शाह के बीच दो घंटों तक मुलाकात चली है और यह मुलाकात यूपी को लेकर हुई है। वहीं दूसरी खबर यह कि अब योगी आदित्यनाथ ने दिल्ली को खुली चुनौती देने की ठान ली है। आज योगी आदित्यनाथ की यूपी के गवर्नर से मुलाकात हुई और माना यह जा रहा है कि यूपी के सीएम जल्द ही कोई बड़ा फैसला लेकर मोदी और शाह को चौंका सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली में मोदी और शाह की मुलाकात को लेकर। माना यह जा रहा है कि दोनों नेताओं में यह मुलाकात यूपी में चल रही सियासी उठापटक को लेकर हुई। दोनों नेताओं के बीच करीब दो घंटे की मुलाकात हुई और माना यह जा रहा है कि यह मुलाकात सिर्फ यूपी पर केंद्रित थी। दोनों में चर्चा यह हुई कि कैसे यूपी भाजपा में मचे घमासान पर विराम लगाए, कैसे योगी आदित्यनाथ को सत्ता से बेदखल किया जाए, क्योंकि योगी ही एक ऐसे नेता हैं जो मोदी और शाह की जोड़ी के सामने चुनौती बनते नजर आ रहे हैं। और खबर यह भी है कि अमित शाह और योगी आदित्यनाथ के बीच रिश्ते भी ठीक ठाक नहीं हैं। ऐसे में यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के सहारे अमित शाह योगी की छुट्टी करने के फिराक में है, लेकिन यह काम आसान नजर नहीं आ रहा है। मोदी और शाह के बीच दो घंटों तक माथापच्ची हुई, लेकिन माना यह जा रहा है कि दोनों को समझ नहीं आ रहा कि कैसे यूपी के मुख्यमंत्री पद से योगी आदित्यनाथ को हटाया जाए। वहीं दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ लखनऊ में बैठकर सारी राजनीतिक घटनाक्रमों पर नजर बनाए हुए हैं। उन्हें भी इस बात का एहसास है कि दिल्ली में उनके खिलाफ कोई खिचड़ी तो जरूर पकाई जा रही है। तो अब योगी आदित्यनाथ भी खुलकर मैदान में आ गए हैं। अब उन्होंने दिल्ली को चुनौती देने की ठान ली है। योगी लगातार कैबिनेट की मीटिंग बुला रहे हैं, लेकिन उसमें यूपी के दोनों उप मुख्यमंत्री शामिल नहीं हो रहे। ऐसे में आज योगी ने यूपी के गवर्नर से मुलाकात की है और माना यह जा रहा है कि जल्द ही योगी आदित्यनाथ अपने कई मंत्रियों की छुट्टी कर दिल्ली को संदेश देना चाहते हैं और इसी को लेकर आज गवर्नर से योगी की मुलाकात हुई। धीरे धीरे यूपी की राजनीति दिलचस्प मोड में जा रही है। ऐसे में इन दोनों खबरों पर आप क्या सोच रहे हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताइए और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। खबर अड्डा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिए।